चत्यस्गर्वे विधान सबा चुनाव से पहले भारती जंता पार्टी को बड़ा जटका मिला है भारती जंता पार्टी की वरिस्ची नीता तीन बार के सांसद दो बार राजिस सबा सांसद इसके अलावा रास्टिय अनुसूचित जंजाती आयोग के अध्यक्ष और तीन ब कुमार साई ने भाच्पा का दामन छोड़ कर कांग्रेस का दामन ठाम लिया है कांग्रेस मुख्याले के नंद कुमार साई का ढोल नगारों के साथ जोड़ार स्वागत किया गया मुख्यमंत्री भूपेश भगिल प्रदेशक द्यक्ष मोहन मरकाम की मौजूदगी में रहा कि आज बहुत बड़ा दिन है आदिवासी और मजदूरों के लिए पूरे जीवन संगर्श करने वाले नंद कुमार साई ने कांग्रेस की सदक्त्या ली है साई जाना पहचाना चैरा है तीन बार विधायक तीन बार लोग सभा और दो बार राज्य सभा में रहे उनका जीवन साथ की पूर्ण रहा वहर नमक नहीं खाते जब नमक नहीं खाते तो किसी का नमक लगनी का सवाली नहीं उठता साय ने कंग्रेस सरकार की दबी जुमान से नहीं खुले मंच से प्रशन साथी कंग्रेस परिवार में उनका स्वागत करता हूं आज साई को सुनने का नंदुकुमार साही ने कहा कि यह निर्ने काफी कठिन और मेरे जीवन का अधूतिय निर्ने है अटल बिहारी को फॉलू करता था वह भारत माता के लिए कहते थे कि भारत एक जीता जाकता रास्टे है अटल जी की पार्टी आज उस रूप में नहीं है परिस्तितियां बदली हुई दिफ्ति हैं गोपेच सरकार को वाच किया जो कस्बे थे वो शहर बन गए एक नारा अच्छा लगा नर्वा गर्वा घुर्वा बड़ी एला ना छोडवे संगवारी सनातन चिंतन को यहां नया सरूप मिल रहा है भगवान राम की ननिहाल को सवारा जा रहा है राम पन गमन पद बनाया जा रहा है नंदकुमार साय ने कहा कि भाजपा का सरूप आज बचा नहीं है बीजेपी में मुझे किसी दायत्व में नहीं रखा गया पद की जरूरत नहीं है लेकिन आम लोगों का काम भी नहीं दिखता है जन हित की काम करने के लिए समर्थ और का विता पोस्ट की है जिसमें आदिवासी समाच के हिस्सकों सर्वू परी रखने की बात कही गई है इससे पहले वरिष्ट भाजपानेता एवं पूर्व भाजबा प्रदेश अदेश विष्णु देव साय एवं संधिधन महामंत्री परवन साय ने नंदकुमार साय के नि से मुलाकात हुई लगभग दो घंटे उनके निवास पर रहकर फोन से कुछ संदेश उन तक और पहुंचे परंतु कोई प्रतिक्रिया नहीं आई गौर तलब है कि रविवार को ही नंदकुमार साय ने प्रदेश भाजपा अध्यक्ष अरूंड साफ को पत्रे लिखा है इ ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे